हेलो दोस्तों, मैं हूं pankaj gouraw और आप देख रहे हैं bharati tuts hindi। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि हम pendrive को bootable कैसे बनाते हैं। हम दो तरीक़ों से pendrive को bootable बना सकते हैं। पहला तरीका है एक software डाउनलोड करनी होगी जो विंडो के लिए आती है, और दूसरा तरीका है कि हम कमांड के तहत खुद जा कर के pendrive को bootable बना सकते हैं। मैं आपको दोनों तरीके बताऊंगा। तो चलिए हम पहला मेथड देखते हैं कि हम कमांड के ज़रिए pendrive को bootable कैसे बनाते हैं। तो स्टार्ट मेनू पे जाइए और यहाँ पे सी एम डी टाइप कीजिए। यहाँ पे राइट क्लिक करें और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करें। यहाँ पे मैं जो जो कमांड टाइप करूँगा आपको सेम वही कमांड टाइप करने हैं। सबसे पहला कमांड है वो है डिस्क पार्ट, इंटर करें। इसके बाद हम करेंगे लिस्ट डिस्क। जी हाँ, अब इसमें हमें अपने pendrive वाले डिस्क को सेलेक्ट करने होंगे। यहाँ पे दोनों दिखाएगा, एक हमारे कंप्यूटर का और दूसरा जो हमने pendrive लगाया। यहाँ पे मैं अपने pendrive को सेलेक्ट करूँगा जो डिस्क वन पे है, तो उसका कमांड है सेलेक्ट डिस्क वन। एक बार चेक कर लेंगे कि वो सेलेक्ट हुआ कि नहीं, तो फिर से हम लिस्ट डिस्क करेंगे। जी हाँ, देखिए हमारे लिस्ट डिस्क वन पे स्टार मार्क्स आ गया। इसका मतलब क्या हमारा pendrive सेलेक्ट हो चुका है। तो अगला कमांड डालते हैं क्लीन। जो नेक्स्ट कमांड है उसके बाद है क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी, इंटर करें। अब ये हमारा पार्टीशन क्रिएट हो चुका है। एक बार हम फिर इसको सेलेक्ट करेंगे, जिसका कमांड है सेलेक्ट पार्टीशन वन। जी हमारा पहला पार्टीशन सेलेक्ट हो चुका है। एक बार हमें इसे फिर से फॉर्मेट मारना होगा जो कि एन टी एफ एस के थ्रू होगा। तो उसका कमांड है format F S equal sign N T F S. Quick कर देंगे ताकि ये जल्दी हो।
ये थोड़ा सा टाइम लेगा। नेक्स्ट कमांड हम टाइप करेंगे एक्टिव, इसको इंटर मारा और फिर एक और कमांड है वो है असाइन। असाइन करने के बाद ही आ, हमारा pendrive का पॉपअप बॉक्स आएगा जिसमें आपको सारे विंडो का फाइल कॉपी करना होगा। देखिए हमारा फाइल खुल चुका है, इसको ओपन करें और आपके जहाँ पे विंडो का फाइल पड़ा होगा उस फाइल को कॉपी करके इस pendrive में पेस्ट कर दें। ये मेरा विंडो यहाँ पे पड़ा है, Windows 7, ये सारे फाइल मैंने कॉपी कर लिया और इसे pendrive में पेस्ट कर दूंगा। तो दोस्तों जैसे ही ये फाइल सारे कॉपी हो जाए तो हमारा pendrive जो है विंडो डालने के लिए रेडी हो चुका है। अभी मैं इसको कट कर देता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि हम software के थ्रू pendrive को bootable कैसे बनाते हैं। आप गूगल में टाइप करें window USB DVD download tool, enter कीजिए। ये जो फाइल हिप्पो डॉट कॉम का लिंक आएगा उस पर क्लिक कीजिए। आप ये यहाँ से इसको सिंपली डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, काफ़ी इजी प्रोसेस है। मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ। तो चलिए हम उस software के थ्रू कैसे करते हैं वो देखते हैं। तो यहाँ पे है मेरा वो software, इसको ओपन करते हैं। जी हाँ, ये खुल गया और यहाँ से हम उस आईएसओ फाइल को ब्राउज करेंगे जहाँ पे भी हमने रखा हो। तो मैं यहाँ से Windows 7 के आईएसओ फाइल को ब्राउज करूँगा। तो मैंने रखा है you folder में, यहाँ से मैं आईएसओ फाइल को वहाँ पे ड्रैग करूँगा और मेरा आईएसओ फाइल यहाँ रहा। जी हाँ, इसको सेलेक्ट करूँगा और ओपन करूँगा यहाँ पे। तो जी हाँ, ये हो गया। और यहाँ पे आपका pendrive से गया, यहाँ से बस नेक्स्ट कर दीजिए। USB या डीवीडी आप भी जो लगाए हो, तो मैंने usb लगाया, usb पे क्लिक करें और यहाँ से बिंग कॉपी पे क्लिक करें। यहाँ पे हमारा pendrive सेलेक्ट हो गया होगा। यहाँ पे बिंग कॉपी करें। ये पहले आपके pendrive को फॉर्मेट मारेगा, फिर कॉपी होगा। तो आप ये ध्यान रखें कि आपके pendrive में कोई फाइल ना हो। इसको ओके करें।
जी बस ये कॉपी होना स्टार्ट हो जाए तो हमारा pen drive जो होगा bootable हो जाएगा। जैसे ही सारा फाइल कॉपी हो जाए, ये 10 या 15 मिनट टाइम लेगा फाइल कॉपी होने में। जैसे ही फाइल कॉपी हो जाए आपका pen drive bootable होना रेडी हो गया। देखिए कॉपी होना स्टार्ट हो गया। जी हाँ, कॉपी होना स्टार्ट हो गया।
तो दोस्तों जैसे ही सारे फाइल कॉपी हो जाए हमारा pen drive bootable हो जाएगा। और दोस्तों मैंने Windows 7, Windows 10 और जो भी software मैंने इस ट्यूटोरियल में यूज किया है उनका डाउनलोडिंग लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्त तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और मैं अगले वीडियो में बताने वाला हूँ कि अपने कंप्यूटर का ओएस चेंज कैसे करता है। तो आप मेरे अगले वीडियो को देखना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे तो हम हमारे आने वाले वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते जाएंगे और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। धन्यवाद दोस्तों, thank you दोस्तों।